भारत के पड़ोस में पाकिस्तान की चर्चा आजकल बहुत कम हुआ करती है भारत में भारत में इन दिनों समिनार और वर्क्शॉप और जो कन्वेंशन्स हैं और मल्टिलेटरल फोरम्स हैं इसकी बहुत ज्यादा बाड़ आई हुई है धेरो थिंग टैंक्स निकले हुए है भारत में लेकिन मज़े की बात यह है कि जो है कुछ यूट्यूबर्स जो है जो पुराने ढंके हैं जो जो बटवारे के टाइम के जो पैदाईश है वस वही जो ह कुछ हो रहा है उसके बारे में कुछ-कुछ जो है नजर रखनी चाहिए अभी महाल में जो है काफी काफी इंट्रेस्टिंग घटना करम हो रहा है पाकिस्तान में और काफी इंट्रेस्टिंग घटना करम हो रहा है और सवाल है कि जो है उसके बारे में जो है क्या कहा जाए मतलब पाकिस्तान में इन दिनों जो है बम बारूद या मिसाइल से डर नहीं है इंटरनेट से जो है डर है पाकिस्तान की सेना को जो पाकिस्तान की वाकई मालिक है जो पाकिस्तान को चलाने वाली या पाकिस्तान को बैठाने वाली जो जो कुवत है जो जो एंटिटी है पाकिस्तान की सेना पाकिस्तान की सेना जो है काफी डरी हुई है जो जो इंटरनेट से और बार बार जो है वो लोग जो है आजकल जो है बार बार पाकिस्तान में जो है अलग अलग लेवल पर जो है जो वहां की सेना है वो यह कम्यूनिकेट करना चाहती ह कि इंटरनेट के माध्यम से जो है पाकिस्तान में जो है वो पाकिस्तान की सौवरेंटी को उसकी इंटेग्रिटी को खतरा है यानि उसकी अखंडता को खतरा है है ना पाकिस्तान तूट सकता है मतलब दूसरे लफजों में कहा जाए तो यह कहा जाएगा कि भई वो यह कह रहा कि हमारे elections में interference हो रहा है और रश्या चाइना इसके लिए जिम्मेदार है और इस तरह की बाते जो है वो करते हैं लेकिन जो है जो पाकिस्तान की सेना जो पाकिस्तान में नहीं है और कौन है बाकी जो जो पॉलिटिशन्स है वो तो बस किराय के होते हैं जब उनको जब उनको नोकरी जब वहां पर उनको पद मिलना होता है तो पाकिस्तान में रहते हैं जब पद मिलना नहीं होता है तो चले जाते हैं विदेश में दुबई चले जाते हैं लंदन चले जाते हैं तो कहने का मतलब यह है कि जो है जो आप जो कह रहे हैं कि बागिस्तान को इंटरनेट स खत्रा है और डिजिटल टेर्रिजम की बात कर रहे हैं तो इसमें जो है जो आप अगर थोड़ा सा इसके बैगराउंड में जाएंगे तो कई चीज़ें निकल के आ रही हैं जैसा मैंने पहले भी जो है कुछ पुराने वीडियो में देखा कि जो है वेस्ट में भी जो है वेस करके तो इस कारण से जो है वो अपने पुरानी पार्टियों को छोड़ करके जो नहीं नहीं जो राइट विंग पार्टी से उनको वोट दे रहे हैं तो आखिरकार जो है राइट विंग पार्टी प्रपागंड़ा कैसे कर पा रही है वो तो इंटरनेट के माध्यम से ही कर मुति दे सकते हैं और जो है लोग शड़कों पर निकल्ग आएंगे तो कैसे काम चलेगा। फिर दूसरी बात यह भी है कि बंगलादेश में जो हुआ कि वहाँ पर जो है जो माना जाताथा कि शेक रसीना का शासन है तो वहाँ पर तो बंगलादेशी सेना भागना पड़ा, अब कितना सही है, कितना गलत है, क्या होना चीए, नहीं होना चीए, बात की बात है, लेकिन पाकिस्तानी सेना को भी मालूम है, कि पाकिस्तान में तो हकूमत सेना की ही है, तो अगर किसी को भागना पड़ेगा, सत्ता छोड़के तो कौन भागेगा, पाकिस इसे मीडिया रिपोर्ट्स हैं कि जिनमें बताया जा रहा है कि इंटरनेट वहाँ पर 40% स्लो कर दिया गया है। इलाकों में है नहीं और जहां पर है जहां पर आर्बन सिटीज में वहाँ होगी भी तो वहाँ पर भी 40% उनको स्लो कर दिया गया है इंटरनेट को यह एक बहुत बड़ी बात है। से वह कुछ काम उठाते हैं और उसके बदले में उनको ऑनलाइन पेमेंट मिल जाता है। तो वह जो इंडस्ट्री है जो थोड़ी बहुत कमाई हो रही थी उनकी वह भी ठप बैठी हुई है। तो अब सवाल है कि अब इंटरनेट ही आप बंद कर देंगे तो दुनिया से जुड़ावी खतम हो जाएगा। लेकिन अब पाकिस्तान के सेना के सामने समस्या ये है कि अगर वह इंटरनेट आदू रखती है तो ठीक है जनता में नराजगी नहीं होगी लेकिन जनता जो बहार की चीज़े देख रही है समझ रही है उसके चलते जो है उनके अंदर काफी एक गुस्सा है। फिर एक बहुत बड़ा कारण ये भी है जो डिजिटल टेर्रिजम की बात कर रही है बाग पाकिस्तानी से ना वो ये भी है कि वो जो पाकिस्तानी जो है वो बहुत बड़े पैमाने पर जो है वो भारत का कंटेंट देख रहे हैं भारत के फिल्में भारत का जो युएब व पहरत में यहां पर जो है जो आदमी मुब्वस का राशन दे रहा है, यहां पर जो आदमी उद्योग लेकर आ रहा है, यहां पर जो आदमी जो है वो कश्मीर पर मध्यस्ता स्विकार नहीं किया, लेकिन रूस और अमेरिका के बीच में युक्रेन मध्यस्ता करने के लिए इसके लिए आपको जो है डिस्क्लेमर लगाना होगा उसमें तो इस प्रकार का जो है आजादी जो देख रहे हैं पाकिस्तानी उसके उससे ज्यादा असर पड़ा उसके इससे पाकिस्तानी सेना को समझ में आ रहा है कि यह बहुत बड़ी चनाउती है और इसलिए जो है वो मतलब जो है यह समझ नहीं पा रहा है कि कैसे सू गंट्रोल किया जा और इसलिए जो है डिजिटल टेरिरिजम का एक नेरेटिव बना करके और वो जो है अपने हाँ पर इंटरनेट को बंद करने का या इंटरनेट को स्लो करने का जो है वो कोशिश कर रहे हैं तो अब सवाल उठता है कि कई लोग जो है भारत में जो मैंने गता है कि जिसे कई डानसौर टाइप के जो पुराने पॉलिटिशन है वो आज भी कहते हैं कि पाकिस्तान से बात करनी चाहिए और पाकिस्तान से करना चाहिए लेकिन सवाल उठता है कि पाकिस्तान के अगर आप वो क्या से इस्तमाल करेगा उसका तो इस्तमाल वाइसे ही करेगा कि पाकिस्तानियों को ही और दबाएगा पाकिस्तानियों को ही जो है और परिशान करेगा है ना जो आम पाकिस्तानियों उसका जीवन और मुश्किल होगा तो इसलिए भारत को जो है ये पाकिस्तान के साथ ज पाकिस्तान की सर्कारों को कि आपके लोग हमारे देश में किसी भी रूप में आते हैं लेकिन वो वापिस नहीं जाते हैं वो भीक मांगते रहते हैं या पिर वो किसी क्रिमनल एक्टिविटी में पाय जाते हैं तो ये पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा मसला हो गया है पूरे जो UAE है, साउदी अरब है वहाँ से जो हैं शिकायते बहुत बड़े पैमाने पर आ रही है बार-बार आ रही है, इराक और इरान से आ रही है शिकायते तो अब कैसे इसको हंडल किया जाए तो ये भी एक कारण है कि जो है इन सब जो खबरों को जो है जिसके चलते जो है ये माना जा रहा है कि जो अरब देश है वो भी नाराज है अरब देश भी जो है वो पाकिस्तान वो तुर्की जो है वो बहुत बड़े पैमाने पर नाराजगी है कि बागिस्तानी लोग यहां क्या करते हैं यहां करके तो इस कारण इन खबरों को भी दबाने की जरुवत है क्योंकि कहीं न कहीं जो है इससे भी फरक ये पड़ रहा है कि जो है पाकिस्तान में ये नेरेटिव बन रहा है कि इस तरह का शाषन चल रहा है कि जब भारत जो है वो 2014 के बाद जो है अरब देशों से उसके अच्छे संबंध हो गए और दूसरी तरफ पाकिस्तानियों को आरब देश भगा रहे हैं तो ये किस तरह का शाषन चल रहा है तो इसके चलते भी काफी डर है पाकिस्तान की से ना में और वहाँ पर मौके नहीं है वहाँ पर भूख है जादा है तो इस कारण से कैसे कंट्रॉल करेगी लोग कोई इंटरनेट के माध्यम से जो है सोशल मीडिया के माध्यम से खटे मत हो जाए कोई आंदोलन मत चल निकले इन सब चीजों को दबाने के लिए इन सब इसकोप को खतम करने के लिए जो है यह डिजिटल टर्रिजम का जो है एक नेरेटिव बनाया गया है और राश्ट्रे सुरक् कि जो इंटरनेट फायरवाल वहां लगे है उसके चलते वहां पर जो है इंटरनेट एकसेस काफी कम हो गया है और जो है पागिस्तानी सेना जो है उसको थोगा और महुलत मिल गई है कि वो जो है पागिस्तान पर और कुछ समय शासन कर सके लेकिन अब कब तक चल पाएगा क पैसे की जोरत तो है और पैसा कहीं से आ नहीं रहा है और चाइना को कर्ज लोटाना है कर्ज जो है वो बढ़ते जा रहा है तो अब कैसे इसको जो है देखना होगा और बाहर के जो जो अगर बाहर से कोई पैसे की मरत देगा तो अपनी शर्ते भी लगाएगा तो इस सब बात और मिसाइलों से तैनात युद्ध बोत जो है और पंडूबियां जो है वो तैनात की गई लेकिन अब जो है पाकिसानी सेना को जो है वो डिजिटल टर्रिजम याद आ रहा है मतलब उनको यह थमझ में आ रहा है कि लोग कंपूटर में बैठ करके या मोबाइल में कुछ करें लिए वो अपने लोगों से इंटरैट का अदिकार चीन रही है और जो मानाव अधिकार के तो निश्चित तोर पर यहां के जो मानौ अधिकार के और जो पुराने जो खैलात के लोग हैं और जो इंटरनेट की फ्री अवेलेविलिटी पर जो रिपोर्ट दायर करते हैं वो लोग निश्चित तोर पर इसको डॉक्यमेंट करेंगे और इसके बारे में जो है आलोचना जो हैं सक्त सक्त लहजे में जो हैं आलोचना जारी करेंगे